जार्खन मुक्ती मोर्चा ने अपना घोसना पत्र जारी कर दिया पार्टी के अध्यक्ष सीबू सोरिन ने इस घोसना पत्र को जारी किया इस मौगे पर पार्टी के कारीकारी अध्यक्ष हमन सोरिन और पार्टी के तमाम पदाधिकारी मौजूद थे जारखन मुक्टी मुर्चा ने बर्फेर से राज के जल जंगल और जमीन की रख्षा को अपनी घुसनपत्र के माधियम से संरिक्षित करने का वादा किया है इसके साथ सां जारखन के बिकास को लेकर कई बातों का जिकरी इस घुसनपत्र में किया गया है पार्टी के अध्याच सीवु सोरे ने इस घुसना पत्र को जारी किया वही कारेकारी अध्याच हेमन सोरे ने इस तिबारी की एकोई मीडिया के सामने रखा जन्गल देना से बेदखर करने का सरयान चल रहा है। ऐसे कई बिसे रोजगार से जंग को लेकर आज आपको पता है पूरे देश में अजादी के बाद सबसे अधिक भी रोजगारी आज के दिने हैं आज ये कैसे देखी जा रही है। हिमिन सोरेन ने घोसना पत्र के साथ साथ वर्तमान में केंडर और राज सरकार पर निसान असाधा। उन्होंने कहा कि जिस तरह से जंता को गुमड़ा किया जा रहा है वर्देश के हित में नहीं है। सरकार के पास बोलने के लिए कुछ भी नहीं है। लोगों को एक गलत दिसार और गुम्राह कर देश में यह तुनाव लड़ा जा रहा है। आज कहीं न कहीं सरकार के पास बोलने के लिए कुछ भी नहीं है। रोजगार के संदर में भारती जनता पार्टी के लोग नहीं कहते हैं। आज रास्टवार्ट के नाम पर भारती जनता पार्टी तो खुधीर रास्टवार्ट का विरोगी है। रास्टवार्ट के वेपारी है। और यह देश के लोगों का रास्टवार्ट की बात कता है। आज निसी गूप से देश एक ऐसे मोरा पर खड़ा है जहां देश के सवासो करोड़ लोगों को यह सोचना पड़ेगा कि क्या इस देश को चंद लोगों की आंखों से देखा जाए कि 400 करोड़ लोगों की आंखों से देखा जाए जार्खन में सबसे बड़ी बेपक्षी पाटी ने अपना घोसना पत्र तो जारी कर दिया लेकिन इस घोसना पत्र को लेकर जनता को किस तरह से समझा पाती है या चुनाव के बाद ही पता चलेगा क्योंकि उनकी तक कर सीधे बीजेपी से है चुवर्तमान में केंडर और राजे दोनों जगों पर सरकार चला रही है इसके साथ साथ बीजेपी ने अपनी पूरी ताकट छोक दी है अपनी कमदोरी चुपाने के लिए बातों को करते हैं आज पूरे पांग साल के अंदर भारती जन्ता पाटी ने देश के साथ क्या खिलवाड किया आज इनके नीतियों के वज़े से देश का कोई भी वर्ड चाहे वो किसान हो चाहे मजदूर हो चाहे नौजवान हो चाहे आदिवासी हो, चाहे दलीथ हो, चाहे अल्पसंक्यक हो, चाहे बैपारी हो, सभी लोग तरस्ट